PREPARATORY के बच्चों का HINDI क्लास में स्वागत है। तो बच्चों, कल हमने क्या सीखा था? कल हमने सीखा था चित्र द्वारा चित्र के पहले अक्षर का पहचान करो, राइट? तो आज हम क्या करेंगे? आज हम कुछ नया करेंगे। वो है कि हम आज चित्र को पहचानेंगे और उनके नाम भी लिखेंगे, ठीक है? हमारे व्यंजन और स्वर जोड़ जोड़ के हम उनके नाम लिखेंगे। तो चलिए आज हम उन व्यंजनों को और स्वरों को जोड़ के इनके नाम लिख पाते हैं कि नहीं वो देखते हैं। तो पहला वाला है पानी भरने वाला टब, ठीक है? जहाँ आप नहाते हैं ना, वो पानी भरने वाला टब है ये। तो अब आप बताइए हमने क्या कहा? ये है ट ब। तो चलिए हम लिखते हैं, ये रहा हमारा ट और ये है हमारा ब। ट ब, टब। ट ब, टब। अब ये क्या है? ये है जग। जग, ज ग, जग। ज ग। तो चलिए हम जो बोल रहे हैं उसी को हम लिखेंगे। ज, पहले हमने कहा ज, उसके बाद हमने कहा ग, ज ग, जग। ज ग, जग, ठीक है। उसके बाद है घर। ये क्या है बच्चों? घर। घ से घर। तो घ तो हमें पता ही है, और उसके बाद वाला हम क्या बोल रहे हैं? र घ र घ र। तो हम पहला अक्षर जो है घ वो लिखेंगे और उसके बाद र, घर, घ र घर, ठीक है। उसके बाद है हल, ह से हल। तो चलिए पहले लिखते हैं ह, ह, और उसके बाद हमने क्या कहा? ल, ह ल, ह से हल। उसके बाद है पैसा, धन, ध से धन। तो चलिए हम ध लिखते हैं और उसके बाद लिखते हैं न, ध न, धन, ध न, धन। उसके बाद है नल, न से नल। तो पहले हम लिखेंगे न और उसके बाद लिखेंगे ल, न ल, नल। तो हमने क्या पढ़ा बच्चों? ट से ट ब। तो हम अगर ट के नीचे हम डैश बनाएं तो ट ब, टब। ट से ट ब, टब।
ज से जग जग, ज से जग जग, घ से घर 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 घर, ह से हल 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 हल, ध से धन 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 धन, न से नल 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 नल। ठीक है? तो बच्चों, आप इसे अपनी कॉपी में लिखेंगे, अच्छे से इन शब्दों को अच्छे से देखेंगे, उनके पहले अक्षर को अच्छे से याद करेंगे। कभी-कभी आप शेष अक्षर को और पहले अक्षर, दोनों अक्षरों को अच्छे से याद करेंगे, खुद कॉपी में लिखने की कोशिश भी करेंगे ताकि हम छोटे-छोटे शब्द सीख पाएँ। ठीक है बच्चों, मैं फिर आऊँगी एक नए क्लास के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, रोज़ पढ़ाई कीजिए और बहुत सारा खेलिए। ठीक है, चलिए बाय बाय।